आज की वीडियो में हम बात करने वाले है कि किस तरीके से आप 25-28 मार्क्स स्कोर्ट कर सकते हो जनरल अवेडनेस में ठीक है जहाँ पर बात आती है अपके DRU MTS की तो आपको सभी जगा अलग-अलग स्लेबस मिलेगा और जनरल अवेडनेस का स्लेबस आपको क्लेरली नहीं मिल रहा है कहीं भी ठीक है तो मैंने यहाँ पर आपको सारे टोपिक में आपको बताने वलूँ कि आपको क्या-क्या पढ़ना है उपर से जहाँ भी जनरल अवेडनेस की बात होती है बोल देते हैं इस्ट्री पढ़ने है पॉलटी पढ़ने है जोगरिफिय पढ़ने है इकनोमी पढ़ने है बस इतना बोलके बोल देते हैं साथ में करेंट अफिट्स पढ़ने है बट एग्जैक्टली क्या पढ़ना है इन सब में और क्या-क्या एक्स्ट्रा टॉपिक्स आते हैं जो मिसल ग्लासिस है जो मैंने टॉपिक्स सारे बताने वाला हूँ उनकी क्लासिस मैं आपकी एक फैबरो वरी से स्टार्ट कर दूँगा वर्क चल रहा है आपके जन्रल वर्वेनेस की क्लासिस पर नोट्स बनाने में पहले ठीक है वो सब प्रिपेर करके फिर आपकी रेगुलर क्लास जन्रल वर्वेनेस की आपकी एक फैबरो वरी से स्टार्ट हो जाएंगी तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबा लेना सबसे पहली चीज जो भी आपकी जब जन्रल वर्वेनेस में आती है वो होती है आपकी करेंट इवेंट्स ऑफ नैशनल एंट्रनेशनल इंपोर्ट ठीक है बहुत सारे बोलेंगे की जन्रल साइंस नहीं आएगी भाई जन्रल साइंस के कुछ बेसिक कोशिंट आते हैं ठीक है इसका मतलब इस रोड डी आइडियो से रिलेटेट कम से कम तीन कोशिंट आपके आने वाले हैं ठीक है दैन है आपका यूएन और organizational के full form organization के नाम कौन से organization क्या वरक कर रहे हैं उस रिलेटेट कोशिंट आपके आते ही आते हैं environmental issues concerning इंडिया लाज स्केल ठीक है लाइक अभी आपकी fire किस country में लगे हुए इस अपके कोशिंटस आपके से पूचे जा सकते हैं environments related, basic of computer and computer application, common abbreviation, transport system of India, Indian economy, famous personalities of India and world, flagship government programs, flora and fauna of India, important government public sector of India. अब आपको यहाँ पर यह directly geography और history और polity दिखाई भी नहीं दियोगी, बट वो अल्रेडी समें include हो गई है, यही इसकी best चीज है, ठीक है, जब आपकी constitution की बाद आते हैं तो आपकी polity आ जाते हैं, history का आपका history of Indian freedom struggle से ही आपके question पूछे जाते हैं, भार से नहीं पूछा जाते हैं, आपका maldevil और ancient history के question बहुत कम पूछे जाते हैंगा, इस नहीं पूछे जाते हैं, आज की date में आपके इतने और वो भी इस छोटे level के exam के लिए, मैं ये नहीं बूल रहा है कि exam बहुत छोटे level का है, exam का level अच्छा खासा है क्योंकि competition जादा है, ठीक है, तो जिस type के questions आपके DRD हमाएंगे, तो आप इन सभी topics को serial wise note down करके खुद भी पढ़ सकते हैं अपने research करके, वरना मैं तो आपको करा ही दूँगा February से, बट हाँ, आप मुझे पर depend ना रहें, आप जितना खुद जादा research करके पढ़ोगे, आपको उतना जादा वो याद होगा, ठीक है, मेरा पढ़ाया हुआ, तो आप सभी पढ़ोगे, बट उसके साथ कुछ extra भी पढ़ो, खुद से भी पढ़ो, चीक है, अगर आप score करना चाहते हो, अच्छे marks, तो आपको खुद से भी पढ़ना होगा, अब आपको पढ़ना किस तरीके है, जेन्डल अवरनेस के लिए आप दिन में एक घंटा आपको दो, क्योंकि 30 marks का यहाँ पर सवाल है, और 30 में से आपको कम से कम 25 तो score करने ही, अगर आप करना चाहते हो, तो एवरी डे 25 marks के लिए सबसे पहले आप अपनी morning स्टार्ट कर सकते हो current affairs, आप जितने भी बज़े उठते हो, उठने के बाद आपको simply एक वीडियो देखनी है, या तो आप मेरे चैनल से लेख सकते हो, फिर कहीं से भी देख सकते हो, जहाँ जिस चैनल के भी आपको current affairs अच्छे लगें, मेरा motive यह नहीं है कि आप सिर्फ मेरे चैनल से पढ़ो, आप कहीं से भी पढ़ो, बस पढ़ लो, वो काफी है, ठीक है, हमारे चैनल पर हिंदी के current affairs भी आपको मिल जाएंगे, हिंदी के सुभा पांच बज़ आते हैं, और इंग्लिश वाले सुभा नो बज़े आपके upload हो जाते हैं, दैन आपकी reasoning के class आपकी everyday 8 पियम होती है, ठीक है, जनरल awareness के आपकी 1 February से start हो जाएगी, प्रोपर वाली, जिसमें tips and tricks होंगे, याद करने के लिए, वाली ठीक है, वापकी 1 February से start हो जाएगी, तो तीन चीज़े आपकी यहाँ पर हो गए, और अगर आप mathematics भी बोलोगी, तो मैं try करूँगा कि mathematics भी मैं start कर दूँ, बस उससे पहले आपको मेरे को support दिखाना होगा, कि आप कितने badly चाहते हो मेरी classes, आपने अगर मेरी reasoning के classes पढ़ी होगी, तो आपको मेरी quality of teaching का पता होगा, ठीक है, मैं quantity में नहीं बढ़ाता हूँ, और इतना बढ़ाता हूँ, कि आप उस type के questions को बिना pan और paper के solve कर पाओ, अभी तकि reasoning में तो आपका यहीं चल रहा है, आप जाकर देख सकते हो, प्लेइलिस्ट का link आपको निजए description में भी मिल जाएगा, यहाँ पर corner में, यहाँ पर eye button आ रहा होगा, एक ऐसे goal सा बना हुआ, उस पे भी click करके आपको playlist मिल जाएगी, current affairs की भी आपको मिल जाएगी, ठीक है, तो वो सब भी आप check out करिएगा, अब बात आती है कि आपको पढ़ना कितना है, आप दिन में सिर्फ एक घंटा दे सकते हो, morning में, 10 मिनिट में आपके current affairs हो जाएगे, 20 question और 10 question आपके हिंदी व सकते हो, sports से related आप एक topic पढ़ सकते हो, एक घंटे के लिए, art and culture से related, ये topics आप note down करो, daily बस सर्च करके आपको पढ़ना है, गूगल पर सर्च करोगे तो आपको सब कुछ मिलेगा, everything is available, ठीक है, तो जितना ज़्यादा हो सके पढ़ो, like past one year में cricket से related आप पढ़ सकते हो, past one year म आप football से related पढ़ सकते हो, future में जो आपके matches होने वाले हो, किस stadium में होने वाले है, किस country में होने वाले, olympics कहा होने वाले है, इस साल में अगर आपका कहीं पर commonwealth क्या olympic हो रहा है, ठीक है, cricketers से related पढ़ सकते हो, कि किस cricketer ने अभी क्या record तोड़ा, क्या record बनाया, या फिर जो भी अलग-अलग type के आपके होते हैं, ठीक है, और और भी अलग-अलग related like other countries में क्या चल रहा है, like Australia में भी आपकी bush fire लगी हुई, आग लगी हुई है, तो उस से related भी questions आपके आ सकते है, space और DRD और ISRO से related आप जरूर कर लेना, क्योंकि important है, हमेशा तीन question आपके जरूर जहां पर बात आती है, ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने preparation कर सकते हो, ये topics guys बहुत जाद important है, अगर आपने ये कर लिए, तो guaranteed आपके 25 marks बहुत आराम से हैंगे, बहुत आराम से, आपको पता में नहीं चलेगा, और आप अच्छा score कर लोगे, अब मैं ये बोल रहा कि मैं सारा ही आपको पढ़ा दू, ये सारा ही मुझे वो content मिल जाए, जो आपका exam में आने वाल है, ऐसा भी होता है कि आप मुझसे better research कर सकते हो, कि आपको जादा need है मुझसे, ठीक है, इस exam के लिए आप prepare कर रहे हो, मैं नहीं, मैं सिर्फ आपको guide कर रहा हूँ, मैं आपको पढ़ने के लिए, भले ही ये सुनने में ज़ादा लगते हैं, बटा आप जब इनको पढ़ना है, तो आपको एक एक टोपिक के लिए एक ही दिन लगना है, एक एक घंटे के अंदर ही आपके हो जाएंगे, उन्नेस दिन में आप उननेस टोपिक कवर कर लोगे, उसी के bye-bye take care and all the best